नमस्कार दोस्तों, तो आज हम क्वेश्चन पेपर नंबर 113 डिस्कस करने वाले हैं। अभी तक टोटल 112 क्वेश्चन पेपर हमने डिस्कस कर लिए हैं। आप सभी को इस वीडियो का पीडीएफ Telegram channel पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। GK with RJ के नाम से Telegram channel बनाया गया है और इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। आप लोग चाहे तो चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे पहले सवाल के साथ। पूछा है कि किस राज्य की राजधानी का नाम स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अभी तक नहीं बदला गया है। ठीक है, तो देखो तमिलनाडु को पहले मद्रास के नाम से जाना जाता था, पश्चिम बंगाल को बंगाल के नाम से, केरल को त्रिवेंद्रम के नाम से, बट आंध्र प्रदेश आज भी आंध्रा ही है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? डी। ठीक है, अगला सवाल है कि दक्षिण भारत के किस वंश ने राजा, मतलब किस वंश के राजा ने रोम राज्य में एक दूत छब्बीस ईसा पूर्व में भेजा था? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स पांड्या ने। ठीक है, तो पांड्या जो एम्पायर है इनके द्वारा जो है एक रोम में एक राजदूत को भेजा गया था। फिर क्या दिया है, इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार जो है ये किसके द्वारा किया गया है? तो फ्रेंड्स जो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है इसका आविष्कार किया है आ, क्या नाम है इनका, एलन एलन ट्यूरिंग। ठीक है, तो एलन ट्यूरिंग जो है इनके द्वारा कंप्यूटर का आविष्कार जो है, देखो कंप्यूटर का आविष्कार तो चार्ल्स बेबेज ने किया है, जबकि इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार करने का जो श्रेय है वो किसको जाता है? एलन ट्यूरिंग को जाता है। ठीक है, याद रखिएगा, है ना। फादर ऑफ कंप्यूटर किसको बोलते हैं? चार्ल्स बेबेज को बोलते हैं। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर जो है ये किसने बनाया है? तो एलन ट्यूरिंग ने बनाया है। अगला सवाल है, तारीख़ फ़िरोज़ शाही जो है ये किसने लिखी है? तो ज़ियाउद्दीन बरौनी ने लिखी है। ठीक है, किसने लिखी है? ज़ियाउद्दीन बरौनी। अगला क्या दिया हुआ है कि ब्रिटिश भारत में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व मतलब communal representation in British India was established by, तो ये देखो कौन से एक्ट से आया था, तो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के द्वारा इसको इस्टेब्लिश किया गया था। और इसमें जो जो मुस्लिम कम्युनिटी है उसको अलग से सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम प्रोवाइड कर दिया गया था। अगला है कि कालिका पुराण जो है इसका संबंध किससे है? तो ये शाक्तिज्म से है। किससे है? शक्तिज्म से। अगला सवाल दिया है, क्या बोला है कि ब्रिटिश साम्राज्य पूरी तरह से सड़ चुका है, हर तरह से भ्रष्ट, अत्याचारी व हीन हो चुका है, यह कथन किसके द्वारा कहा गया है? तो ये सिस्टर निवेदिता के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा? सिस्टर निवेदिता के द्वारा। अगला सवाल है कि किसने कहा सारी सांप्रदायिकता हानिकारक है, अल्पसंख्यक सांप्रदायिकता का तर्क अलगाववाद है और बहुसंख्यक सांप्रदायिकता फांसीवाद में निहित है। तो ये किसके द्वारा कहा गया है? तो ये फ्रेंड्स कहा गया है बिपिन चंद्र के द्वारा। ठीक है, बिपिन चंद्र पाल के द्वारा। अगला क्या दिया है कि निम्न में से भक्ति संतों का सही कालानुक्रम हमको बताना है। तो देख लेते हैं। तो सबसे पहले कौन आए? कबीर आए, फिर गुरु नानक आए, फिर चैतन्य आए, फिर मीराबाई आई। तो आंसर क्या हो जाएगा? ए। ठीक है, अगला सवाल देख लेते हैं। बोला है कि मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा राजस्व कर राज्य सरकार द्वारा पंचायत के साथ साझा नहीं किया जाता? तो इसका आंसर हो जाएगा कारपोरेट टैक्स। क्या हो जाएगा? निगमित टैक्स। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा बैंक केंद्रीय मध्य प्रदेश ग्रामीण बैंक का प्रायोजक बैंक है? तो इसका आंसर हो जाएगा बैंक ऑफ इंडिया।
अगला सवाल बोला है कि मध्य प्रदेश राज्य कोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम किस वर्ष में लाया गया था? तो वर्ष 2005 में इसे लाया गया था। मध्य प्रदेश का पहला गरीब बैंक जो है ये कहाँ पर खोला गया है? तो मध्य प्रदेश का जो पहला गरीब बैंक है इसको कहाँ पे खोला गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स नीमच में। कहाँ पे खोला गया है? नीमच में। नीमच ही वो प्लेस है जहाँ से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति स्टार्ट हुई थी मध्य प्रदेश में। फिर क्या दिया है कि गरीबी उन्मूलन परियोजना द्वितीय जो है ये कब प्रारंभ की गई है? तो फ्रेंड्स इसको जो है वर्ष 2009 में प्रारंभ किया गया है। ठीक है, MP poverty alleviation project second 2009 में इसकी शुरुआत की गई है। अच्छा बताइएगा कि कौन सी पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था? अगला है कि ऐसी रिट जो न्यायपालिका द्वारा जारी की जाती है तथा जिसमें कार्यपालिका से कहा जाता है कि वह ऐसा ऐसा कार्य ना करे जो उसे प्रदत्त शक्तियों के अंतर्गत करना चाहिए था। ठीक है, उस रिट को क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है फ्रेंड्स मैंडेमस। क्या कहा जाता है? मैंडेमस। अगला है सही सुमेलित नहीं है बताना है। ठीक है, तो क्या सही सुमेलित नहीं है? तो शिक्षा संस्थाओं की स्थापना तथा प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों को अधिकार 31 में नहीं है, तो आंसर हो जाएगा हमारा डी। अगला है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में क्या बोला है कि ऐसा सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो कि बैंक सुविधा अनुसार अदा किया जा सकता है। ये किसके द्वारा कहा गया है? तो ये के टी शाह के द्वारा कहा गया है। ठीक है, तो के टी शाह ने जो है डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट पॉलिसी के बारे में ऐसे स्टेटमेंट इस्तेमाल किए हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा उद्योग के प्रबंधन में कर्मचारियों की भागीदारी का प्रावधान किया गया है? तो आंसर हो जाएगा 43 ए में। ठीक है, management of industry, management of workers in party industries. ठीक है, management of workers in industry, इस टाइप से जो है वो एक वो शब्द इस्तेमाल किया है इन्होंने। अंडमान और निकोबार द्वीप पर निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किसका एक क्षेत्राधिकार देखने को मिलता है? तो यह है कलकत्ता। भारतीय संविधान ने अवशिष्ट अधिकारों को जो है वो क्या किया है? तो इन्होंने जो है ना फेडरल गवर्नमेंट को दे रखा हुआ है। जो आपका जो रेसिडुअल पावर होती है वो किसके पास में है? तो रेसिडुअरी राइट्स जो है वो फेडरल गवर्नमेंट के हाथ में है। फिर दिया है आनुपातिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निर्वाचन क्रिया प्रणाली के रूप में सुनिश्चित करती है। तो क्या सुनिश्चित करती है? तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ माइनॉरिटीज़ को सुनिश्चित करती है। क्या करती है? तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ माइनॉरिटीज़। अगला सवाल दिया है, क्या बोला है कि राजकोषीय घाटा मतलब फिस्कल डेफिसिट जो है वो क्या होता है? The sum of budgetary deficit and the market डेप्ट ऑफ द गवर्नमेंट, इसी को फिस्कल डेफिसिट कहा जाता है। ठीक है, अगला है कि चेलैया समिति का संबंध जो है वो किससे है? तो ये है friends reforms in direct and indirect taxes. तो जो चेलैया समिति है इसका संबंध है डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्सेस जो कि रिफॉर्म्स लाए गए थे ना, उससे संबंधित है ये। अगला है कि which of the following releases the wholesale price index data in India, तो इसको निकालता है मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर sorry ministry of commerce and industry इसे निकालता है। किसको? तो होलसेल प्राइस इंडेक्स को। ठीक है, अगला क्या दिया है, मध्य प्रदेश शासन द्वारा निम्नलिखित में से किस वर्ष पंचायत अधिनियम नहीं बनाया गया था? ठीक है, तो कब नहीं बनाया गया था? तो 1975 में। फिर क्या दिया है, अटल किसान महापंचायत कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया था, तो ये किया गया फ्रेंड्स वर्ष 2012 में। कब किया गया है? वर्ष 2012 में। अगला है कि मध्य प्रदेश पंचायत अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में परिकल्पित ग्राम सभा के गठन का उद्देश्य जो है वो क्या था? तो इसका जो मेन उद्देश्य है वो क्या था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा political rights to be vested in the hands of general public. देखो क्या है कि हमने संविधान बना दिया, संविधान में आर्टिकल जो है आपका एक आर्टिकल शामिल किया गया था जो कि गांधीयन प्रिंसिपल पे बेस्ड था। आर्टिकल 40 बोला गया था कि भैया पंचायतों का गठन करो, तो पंचायतों का गठन करते करते जो है हम लोगों ने लगभग 26-27 साल लगा दिए। उसके बाद जो है हमको समझ में आया कि थोड़ी जो पावर है वो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को भी दे दी जाए। तो उसके बाद हमने सेवेंटी थर्ड और seventy fourth constitutional amendment act लाए, भाग 11 मतलब जो शेड्यूल 11 है और शेड्यूल 12 इसको ऐड किया गया 1992 में। और उसके बाद जो है डिसेंट्रलाइजेशन का जो कॉन्सेप्ट होता है ना वो दिया गया। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या होता है पता है? कि जैसे मान लीजिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, इन्हीं के हाथ में पावर होना जो है ना वो क्या करता है, सेंट्रलाइज पावर को इस्टेब्लिश करता है। अगर ये जो पावर है ये जो है सबसे लोवेस्ट लेवल को भी अगर प्रोवाइड की जाए तो इसको कहा जाता है डिसेंट्रलाइजेशन। ठीक है, अगला सवाल है कि मध्य प्रदेश जिला योजना समिति उन्नीस सौ पंचानवे के अनुसार जिला योजना समिति के सचिव के रूप में कार्य करने का अधिकार जो है वो किसको है? तो ये है फ्रेंड्स किसको, कलेक्टर को। किसको? तो जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है ना उसके पास ये चार्ज होता है। फिर दिया है वो among the following chief justice of Madhya Pradesh high court has not been a जज of the supreme court of India. ऐसे जो सवाल है आपको डायरेक्टली देखने को मिलेंगे। ए के पटनायक थे, आर वी रविंद्रन भी थे, ए के माथुर भी थे, बट जस्टिस एस के झा जो है वो नहीं बने थे सुप्रीम कोर्ट के जज, है ना। निम्न में से कौन मध्य प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष नहीं रहे हैं? ठीक है, तो कौन नहीं रहा है ये हमको बताना है। तो देखो कुंजीलाल दुबे तो पहले ही थे, बिल्कुल सही है। गुलशेर अहमद भी थे, तेजलाल टेमरे भी थे, विक्रम वर्मा नहीं थे, तो यही आंसर हो जाएगा हमारा। ठीक है, अगला है कि जनसंख्या के अनुसार सही पंचायतों का मिलान करो बोला है। तो देखो सबसे पहले ग्राम पंचायत जो है 1000 से अधिक होना चाहिए, जनपद पंचायत में 5000 से अधिक, सॉरी 5000 से अधिक, तो थोड़ा स्टेटमेंट, ग्राम पंचायत 1000, जनपद वाला 5000 और जिला पंचायत वाला 50000। आंसर हो जाएगा आपका सी। अगला सवाल देखते हैं, बोला है बैगाओं के संबंध में असत्य कथन बताना है। तो देखो क्या है कि जो बैगा है, यहाँ पे बैगा जनजाति, ये क्वेश्चन इन लोगों ने डिलीट कर दिया है। तो देखो जो बैगा जनजाति है ना, एक तो सबसे पहले इसका स्टेटस क्या है, ये पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप के अंतर्गत शामिल किया गया है इसको, है ना। तीन जनजातियाँ हैं, तो बैगा, भारिया और सहरिया जो है वो पीवीटीजी का स्टेटस दे रखा हुआ है इनको, ठीक है। और इनकी जो सोसाइटी है ना पेट्रियार्कल होती है, मतलब पुरुष प्रधान सोसाइटी देखने को मिलती है। और साथ ही साथ इनका जो मुखिया होता है ये कौन कौन होता है, जो सबसे एल्डेस्ट होता है ना वही इनके यहाँ का मुखिया कहलाता है, ठीक है। और साथ ही साथ जो है इनमें बैगाओं में जो है एक तो बेवार कृषि जो है वो फेमस है। तो ये क्वेश्चन के बारे में थोड़ा बहुत आपको इन्फॉर्मेशन तो प्रोवाइड कर ही दी गई है। मध्य प्रदेश में लघु उद्योग निगम का जो अध्यक्ष है वो है वो कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड सी, इमरती देवी। कौन है? इमरती देवी। मध्य प्रदेश हस्तशिल्प मंडल का मुख्यालय कहाँ पर है, तो ये भोपाल में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? भोपाल में। अगला क्या दिया है, मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार कितने ज़िलों में जो है ये योजना चलाई जा रही है, तो ये सोलह ज़िलों में चलाई जा रही है। मुस्कान अभियान जो है इसका संबंध किससे है, तो मुस्कान अभियान जो है ये किससे है, तो stop kidnapping of girl child, तो इससे ये संबंधित है, ठीक है। उसके बाद जो है अपना अगला सवाल क्या बोला है, मध्य प्रदेश के सर्वाधिक साक्षरता वाले ज़िलों का बढ़ते क्रम में जो है आपको बताना है। तो देखो यहाँ पे क्या दिया है, साक्षरता बताना है। सबसे ज़्यादा साक्षरता किसकी है, जबलपुर की। जबलपुर के बाद आ, मतलब बढ़ते क्रम में बताना ना, जबलपुर के बाद आपको किसका क्रम देखने को मिलेगा, तो ये इंदौर देखने को मिलेगा। उसके बाद जो है आपको भोपाल देखने को मिल जाएगा। तो हमको बढ़ता क्रम बताना है, तो मतलब इधर से जाना है। तो भोपाल, इंदौर, जबलपुर कहाँ दिया है, तो ये सी में दिया है, यही आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है बोला है, ठीक है, नॉट करेक्टली मैच्ड। तो देखो जो सोनारी स्तूप है ये बेसनगर विदिशा में नहीं है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, गयासुद्दीन तुगलक से संबंधित कौन सा अभिलेख है, तो यह है बटियागढ़ अभिलेख। कौन सा? बटियागढ़ अभिलेख। अगला है टीकमगढ़ की किस रानी ने अंग्रेजों का साथ दिया था, तो यह है रानी लड़ाई सरकार ने, ठीक है। तो रानी लड़ाई सरकार जो है इन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था और ये टीकमगढ़ की थी। अगला है कि महामालिस्तान एवं मेवासा किस स्थल के प्राचीन नाम है, तो ये फ्रेंड आपका जो नाम है ना ये विदिशा का है, ठीक है। तो महामलिस्तान एवं मेवासा जो है ये एंशिएंट नेम्स है किसके, विदिशा के। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैंने भी पहली बार जो है ये नाम पढ़ा है, आज तक इससे पहले कभी नहीं देखा था। महामलिस्तान और मेवासा ये विदिशा को ही बोला जाता है, इसको बेसनगर भी बोलते हैं, है ना, इसको भिलसा भी बोलते हैं। अगला सवाल क्या दिया है यहाँ पे, तो ये मैच करने के लिए बोला है, तो देख लेते हैं। तो अजयगढ़ जो है ये पन्ना में स्थित है, रोणीजा जो है ये उज्जैन में स्थित है, ठीक है, नेमावर देवास में है, निमरानी खरगोन में है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, one two four three, one two four three.
अगला है घोटुल प्रथा के बारे में पूछा है फ्रेंड्स, तो <clears throat> इसमें जो है ऑल ऑफ द अबव इसका आंसर हो जाएगा। तो देखो क्या है कि घोटुल में सम्मिलित होने वाली लड़कियां मटुयारी कहलाती है, स्टेटमेंट सही है। घोटुल में सम्मिलित होने वाले लड़के चेलिक कहलाते हैं, सही है। वेरियल एल्विन जो है इसने इस प्रथा का विवेचना की है, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। तो उपरोक्त सभी हमारे आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल दिया है मध्य प्रदेश में हर छठ मतलब हल छठ का त्यौहार मनाया जाता है, तो ये भादो कृष्ण षष्ठमी को मनाया जाता है। अगला सवाल है कि मध्य प्रदेश का वह क्रांतिकारी नेता जिसने निमाड़ अंचल के बीजासेन घाट पर ब्रिटिश सरकार की साठ अफीम से भरी गाड़ियों को लूटा था, इसका नाम क्या था? तो ये था खाज्या नायक। कौन था? खाज्या नायक। खाज्या नायक कौन था? तो ये भील नेता था। अगला है कि भारतीय इतिहास के किस महान शासक को हिंद का नेपोलियन कहा जाता है? तो हिंद का नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त को, ठीक है। मतलब हिंदुस्तान का नेपोलियन किसको कहा जाता है? तो एक मिनट, क्या बोला है इसमें, समुद्रगुप्त ही तो है इसका आंसर, हाँ ठीक है। तो भारतीय इतिहास में कलचुरी शासक कर्णदेव को उसकी महान विजयों के कारण हिंद नेपोलियन कहा जाता है, जबकि गुप्त शासक समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन। अच्छा, इस टाइप का दिया हुआ है इन्होंने आंसर, बट यहाँ पे क्या दिया है, आ, कर्णदेव, है ना। तो कर्णदेव हमारा आंसर होना चाहिए, बट यहाँ यहाँ पर इन्होंने जो है क्या दिया हुआ है, ए आंसर दिया हुआ है। तो कर्णदेव हमें लगा लेना है, ठीक है। देखो इंपॉर्टेंट बात क्या याद रखनी है, तो जो कर्णदेव है इसको क्या बोला जाता है, हिंद का नेपोलियन, और जो भारत का नेपोलियन है वो किसको बोलते हैं, समुद्रगुप्त। एक और याद रखना है, सेंट्रल इंडिया का नेपोलियन किसको बोलते हैं, तो यशवंत राव होलकर का नाम सुना होगा आप लोगों ने शायद, उन्हीं को बोला जाता है। तो कर्णदेव जो है इसको हिंद का नेपोलियन कहते हैं, ठीक है। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन और सेंट्रल इंडिया का नेपोलियन किसको कहते हैं, यशवंत राव को। अगला है कि ग्यारहवीं शताब्दी में मालवा के शासक राजा भोज को पराजित करने के लिए गठित त्रिगुट संगठ संघ में शामिल शासक कौन थे? तो ये उपरोक्त सभी इसका हमारा आंसर हो जाएगा क्या, तो नहीं, चालुक्य शासन भीम प्रथम जो है इसका हमारा आंसर हो जाएगा। तो इन्होंने ही जो है राजा भोज को हराया था। मालवा के शासक राजा भोज को पराजित करने के लिए कलचुरी शासक कर्णदेव, चालुक्य शासक भीम एवं कल्याणी शासक चालु चालुक्य नरेश सोमेश्वर लाट ने त्रिगुट संघ जो है वो बनाया था। अगला सवाल हम देखते हैं, इसमें बोला है मध्य प्रदेश में चित्रकला की पटना शैली का संरक्षण एवं प्रोत्साहन प्रदान किया है, तो ये किया है फ्रेंड्स, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सिंधिया, ठीक है। तो सिंधिया शासकों ने जो है इसको संरक्षण प्रदान किया है। अगला सवाल है कि मध्य प्रदेश की नदियों के संदर्भ में पूछा है सवाल, तो बता देते हैं इसका आंसर हम। तो वैनगंगा महानदी के संगम, ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी की लंबाई 1312 किलोमीटर है, सही है। 2017 में इसको जीवित स्टेटस दिया गया, तो दो और तीन सही हो जाएंगे, ठीक है। बाकी का जो है स्टेटमेंट गलत है। अगला सवाल देखते हैं। अगले सवाल में हमसे बोला है फ्रेंड्स कि सोन नदी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
तो सोन नदी का उद्गम अमरकंटक से हुआ है, इसकी लंबाई 780 किलोमीटर है। ये बिहार के पास पटना में गंगा नदी के पास मिल जाती है। ये सारे के सारे स्टेटमेंट जो है वो आपके सही हो जाएंगे। मध्य प्रदेश के किस ज़िले में शीशे के भंडार मिले हैं? तो ये कहाँ पे मिले हैं? तो दतिया में मिले हैं। अगला सवाल देखते हैं, इसमें क्या बोला है, सूची वन को सूची दो से मिलाना है। तो देखो जो कपास है ये काली मृदा, गन्ना जो है ये लाल पीली मृदा, चाय जो है लेटराइट और सरसों जो है काली। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका ए। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है मध्य प्रदेश में तवा एवं नर्मदा का संगम जो है किस स्थान पर होता है? तो यह है बांद्रा बांध। आंसर क्या हो जाएगा? बांद्रा बांध। जल रहे ताकि नर्मदा रहे पुस्तक जो है ये किसकी कृति है? तो फ्रेंड्स ये जो कृति है ये किसकी है? तो इसका आंसर हो जाएगा पंकज श्रीवास्तव। ठीक है, अगला सवाल है, इसमें क्या बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? तो कौन सा सुमेलित है? तो सारे के सारे सुमेलित है। ये सवाल हमने जो है पिछले लेक्चर में ही सॉल्व किए हैं, तो लगभग ये सेम सवाल देखने को मिल जाते हैं। तो देश में एग्रो इकोलॉजिकल जोन जो है वो कितने हैं? तो टोटल देश में जो है एग्रो इकोलॉजिकल जोन टोटल आपको 20 देखने को मिल जाते हैं। मध्य प्रदेश में 11 है। ठीक है, मध्य प्रदेश में कितने हैं? 11 है। और इंडिया में टोटल कितने हैं? 20 है। थोड़ा सा मुझे डाउट है कि इंडिया में टोटल एग्रो इकोलॉजिकल जोन जो है वो कितने हैं, आप लोग मुझे बताइएगा। क्या बोला है कि large deposit of which are found in Vindhya Vindhya rocks, तो ये लाइमस्टोन पाया जाता है विंध्या रॉक्स में। ठीक है, अगला है कि नॉर्थ साउथ कॉरिडोर पर स्थित निम्नलिखित नगरों को उत्तर से दक्षिण के क्रम में व्यवस्थित करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए बोला है। ठीक है, तो यहाँ पे देख लेते हैं। देखो नागपुर जो है कहाँ पे है? आगरा। देखो आगरा हो गया सबसे पहले, ठीक है, आगरा के बाद जो है हम ग्वालियर ले लेते हैं, फिर नागपुर ले लेते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद हम ले लेते हैं कृष्णागिरी के। तो क्या हमारा ये स्टेटमेंट सही बनेगा, है ना? B D C A, sorry B D A C कहीं दिख रहा है, बी डी ए सी। तो फ्रेंड्स ये जो आंसर है ना आपका ए में दिख रहा है, तो ए ही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला है कि यहाँ पे क्या बोला है कि निम्नलिखित युग्मों को सही सुमेलित कीजिए। सही सुमेलित है पूछा है, तो इसका आंसर हो जाएगा एटलस पर्वत जो है उत्तर पश्चिमी अफ्रीका में। अगला सवाल देखते हैं, एक मिनट, क्या बोला है, सही सुमेलित है। हाँ, अगला सवाल है अजर्सन और रीज़न दे रखे हुए हैं, तो देख लेते हैं फ्रेंड्स। बोला है अर्जेंटीना में खेती के लिए पंपास का मैदान मुख्य क्षेत्र है। फिर पंपास की उपजाऊ मिट्टी तथा शीतोष्ण जलवायु फसल और घास उगाने के लिए बहुत उपयोगी है। तो क्या हमारे दोनों स्टेटमेंट सही है? तो फ्रेंड्स हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। ठीक है, करेक्ट एक दूसरे को एक्सप्लेन भी करते हैं और दोनों स्टेटमेंट सही भी है। हिंद महासागर में सागर धाराओं की नियमित दिशा में परिवर्तन के लिए निम्नलिखित कारकों में से कौन सा एक उत्तरदायी है? तो कौन सा उत्तरदायी है? तो ये हिंद महासागर में मानसूनी प्रभाव पाया जाता है। ठीक है, मानसूनी विंड्स जो है आपको देखने को मिल जाएगी इंडियन ओशियन में। अगला सवाल क्या दिया है कि सोडियम क्लोराइड के अलावा समुद्र के पानी से व्यावसायिक पैमाने पर कौन सा पदार्थ जो है वो प्राप्त होता है, तो आयोडीन भी प्राप्त होता है, ठीक है, आयोडीन भी यहाँ से प्राप्त होता है। अगला क्या दिया है यहाँ पे देखो, ये मध्य प्रदेश की संस्था है ट्राइफेक, तो ट्राइफेक के बारे में दिया हुआ है इन्होंने। ट्राइफेक जो है वो निवेशकों के लिए प्रारंभिक अनुमोदन के लिए अपने परियोजना प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए एकल टेबल टेबल निकासी सुविधा है, बिल्कुल सही है। ट्राइफेक का मतलब मध्य प्रदेश में trade and investment facilitation corporation limited है, ये भी स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएंगे दोनों। फिर दिया है निम्नलिखित पर विचार कीजिए बोला है, और करेक्ट बताना है कि इनकरेक्ट बताना है, तो फ्रेंड्स हमें जो है यहाँ पे असत्य बताना है, ठीक है, गलत बताना है। सहरिया हिंदी रीति रिवाजों और धर्म से अत्यधिक प्रभावित हुई है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। सहरिया की उत्पत्ति कोलेरियन जाति से हुई है, ये स्टेटमेंट भी गलत है, तो हमारा आंसर हो जाएगा सी, ठीक है, ये दोनों स्टेटमेंट गलत है। अगला है कि राज्य के मतलब डीपीएसपी के बारे में पूछा हुआ है, तो देख लेते हैं, ठीक है, इसे हम थोड़ा सा इंग्लिश में पढ़ते हैं। तो with respect to directive principles of state policy which of the following pairs is not correctly matched बोला है। तो article 50 to protect all monument of historical interest and national importance, यही हमारा आंसर हो जाएगा। फिर क्या दिया है, recently locally designed R branded heating system is granting popularity in the village of Ladakh, Himachal Pradesh and Uttarakhand. What is its name? तो इसका नेम है सोलर हमान, ठीक है, सोलर हमाम। अगला सवाल देखते हैं क्या बोला है इसमें, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में दुनिया की सबसे बड़ी क्रिप्टो करेंसी के रूप में सूचीबद्ध किया गया है और म्यांमार द्वारा इसका उपयोग आधिकारिक मुद्रा के रूप में भी किया जाने वाला है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स टीदर। क्या हो जाएगा? टीदर। ये एक प्रकार की क्रिप्टो करेंसी है, ठीक है, और सबसे बड़ी क्रिप्टो करेंसी इसको अभी माना जा रहा है। अगला है कि एक कंप्यूटर बूट नहीं कर सकता यदि उसके पास क्या नहीं है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम ही नहीं है तो कहाँ से बूटिंग करेगा। अगला है कि डिस्क को ट्रैक और सेक्टर में विभाजित करने की प्रक्रिया जो है वो क्या कहलाती है, इसको बोलते हैं फॉर्मेटिंग। अगला सवाल क्या दिया है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो है वो उदाहरण है, तो ये एक प्रकार का बंद स्रोत सॉफ्टवेयर है, मतलब क्लोज्ड सोर्स सॉफ्टवेयर। फिर क्या दिया है कि डिफ़ॉल्ट रूप से आपके दस्तावेज जो है वो पोर्ट्रेट मोड में प्रिंट होते हैं, ठीक है, कैसे मोड में, पोर्ट्रेट मोड में। सबसे अधिक संख्या में यौगिक खालिस्तान तत्व के द्वारा बनाए जाते हैं, तो ये कार्बन के द्वारा बनाए जाते हैं, ठीक है। अगला सवाल है कि सेल्यूलोज जो है वो क्या है, तो ये एक पॉलीसेकेराइड है। क्या है? पॉलीसेकेराइड। अगला सवाल है कि रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी किसके व्यावसायिक उत्पादन की दिशा में एक नया जैव प्रौद्योगिकी दृष्टिकोण है, तो ये है किस किस का, तो ये हो जाएगा मोनोक्लोनल एंटीबॉडी और एंटीबायोटिक्स, ये दोनों के दोनों हमारे आंसर हो जाएंगे। तो आंसर हो जाएगा क्या, ए एंड सी बोथ। राज्य चुनाव आयोग के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए बोला है। तो राज्य चुनाव आयोग जो है एक फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को बना था, बिल्कुल सही है। मध्य प्रदेश राज्य चुनाव आयोग का गठन करने वाला पहला राज्य था, तो ये भी सही है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा सी, बोथ आर राइट.
फिर क्या दिया है कि राष्ट्रपति संघ लोक सेवा आयोग मतलब यूपीएससी, एक मिनट इससे थोड़ा मैं इंग्लिश में देख लूँ कि क्या दिया है इसमें। डी सारे के सारे ऑप्शन सही बोल रहा है, तो देख लेते हैं इसको। यदि वह मतलब यूपीएससी के बारे में बोला है किसी सदस्य के मामले को उच्चतम न्यायालय में भेजे बिना किन परिस्थितियों से हटाया जा सकता है। यदि वह अपने पद के कार्यकाल के दौरान अपने कार्यालय के कर्तव्यों के बाहर किसी भी भुगतान वाले रोजगार में संलग्न है तो, अगर उसे दिवालिया घोषित किया है तो, फिर यदि यह यदि वह मन और शरीर की दुर्बलता के कारण पद पर बने रहने के लिए अयोग्य हो तो भी, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है। चौथा वाला जो है ये स्टेटमेंट गलत है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम दो या दो से अधिक राज्यों के राज्यपाल के रूप में एक ही व्यक्ति की नियुक्ति के के लिए प्रावधान करता है। तो यह है फ्रेंड्स जो सेवेंथ अमेंडमेंट आया था ना 1956 में ही आ गया था सेवेंथ अमेंडमेंट। इसी ने कहा था कि भैया दो या दो से अधिक स्टेट का जो राज्यपाल है वो कोई एक व्यक्ति भी रह सकता है। अगला सवाल देख लेते हैं, इसमें क्या बोला है, प्लास्टिक उद्योगों में आमतौर पर इस्तेमाल होने वाले शब्द पीवीसी, इसको बोलते हैं पॉलीविनाइल क्लोराइड। क्या बोलते हैं, पॉलीविनाइल क्लोराइड। फिर दिया है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध जो है वो निम्नलिखित में से किससे है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बी से, ठीक है। ओजोन रिक्तीकरण की जांच, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आया था 1987 में। उसके बाद अगला है कि राज्य सूचना आयोग के वेतन भत्ते और अन्य सेवा शर्तें निम्नलिखित में से किसके समकक्ष होते हैं, तो member of state civil services के। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन मुख्य सूचना आयोग की नियुक्ति की सिफारिश करने वाली समिति के सदस्य है, तो कौन-कौन है, तो मुख्य सूचना आयोग की नियुक्ति में कौन-कौन से मेंबर होते हैं, तो इसमें होते ही नहीं, यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, क्या ये स्टेटमेंट सही है, एक मिनट, इसमें जो है ना थोड़ा सा ऑप्शन गलत दिया हुआ है, जैसा कि आप लोग मुझे बताइएगा कि वो तीन मेंबर कौन-कौन से होते हैं, इन लोगों ने डिलीट मार दिया है। ई ई प्रोम जो है इसको बोलते हैं इलेक्ट्रिकली, ठीक है, electrically erasable programmable read only memory, ठीक है। अगला सवाल क्या दिया है, बोला है कि ए वी आई प्रारूप किसके द्वारा विकसित किया गया है, तो ये विकसित किया गया है माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा। फिर क्या दिया है अगला सवाल, बोला है कि संस्थान के द्वारा दी स्टेट न्यूट्रिशन शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की गई है, तो नीति आयोग ने जारी किया है, ठीक है इसे। इसका अगला सवाल है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो देखो द्रोणाचार्य पुरस्कार 1985 से प्रारंभ किया गया है, ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है। यह पुरस्कार खिलाड़ियों को प्रशिक्षण देने में प्रशिक्षित करने में उत्कृष्ट कार्य करने वाले खेल प्रशिक्षकों को प्रदान किया जाता है, ये स्टेटमेंट भी सही है, तो दोनों आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल क्या दिया है कि भारत सरकार द्वारा घोषित दिवसों के संदर्भ में कौन सा सुमेलित नहीं है बताना है, ठीक है। तो जो डी है वो नगरीय निकाय दिवस नहीं है एक नवंबर, यही हमारा आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि हाल के दिनों में एक मजबूत राजनीतिक वार्ता मंच के रूप में उभरे क्वाड समूह में निम्न में से कौन सा देश शामिल नहीं है, तो इसमें श्रीलंका शामिल नहीं है।
अगला क्या दिया है कि तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई। मध्य प्रदेश से संबंध रखने वाली राम सहाय पांडे को किस क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया गया है? तो ये दिया गया है कला के क्षेत्र में, मतलब आर्ट के क्षेत्र में। अगला सवाल है कि हाल ही में मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से दो शहरों में पुलिस कमिश्नर सिस्टम जो है वो लागू किया गया है, तो कौन से दो शहर है? तो इंदौर और भोपाल ही है। अगला है कि भारतीय मानसून मौसमी विस्थापन से इंगित है, जिसका कारण है जिसका कारण है स्थल तथा समुद्र के बीच में विभेदी तापन, है ना, differential heating of land and sea. अगला सवाल है, देखो टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से क्या होता है कि हाई प्रेशर लो प्रेशर की कंडीशन जो है वो पैदा होती है, ठीक है, और इसी की वजह से जो है हमारे यहाँ पे बारिश देखने को मिल जाती है। अगला सवाल क्या दिया है, इसमें अजर्शन दिया है और रीज़न दिया है। क्या बोला है, if one moves west and north west in the Gangetic plain then the monsoon rains will get decreasing. तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो बिल्कुल सही है। आर दिया है, as one moves up in the Gangetic plain the humatic monsoon winds will get will get क्या लिखा है यहाँ पे, हायर एंड हायर। तो ये दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हो जाएंगे, ठीक है, दोनों एक, एक दूसरे को एक्सप्लेन भी करते हैं। अगला है कि ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी की सलाह जो है किस रोग में दी जाती है? तो ये दी जाती है हैजा में, ठीक है, बार बार जो है ना दस्त वगैरह लग जाते हैं उसमें दी जाती है। राष्ट्रीय महिला आयोग से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए बोला है। तो देखो इसका जो सही आंसर है ये हो जाएगा कि इस आयोग के सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष या सत्तर वर्ष का होता है। ये स्टेटमेंट जो है हमारा गलत हो जाएगा, यही हमसे पूछा है कि गलत बताना है, ठीक है। अगला सवाल है, ये जो है ना तीन वर्ष या पैंसठ वर्ष के लिए अपॉइंट किए जाते हैं। फिर दिया है भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार जो है वो कैसा हो जाएगा? तो ये गोलाकार हो जाएगा। अगला क्या दिया है, अटॉर्नी जनरल के बारे में पूछा है सवाल, तो देख लेते हैं। तो अटॉर्नी जनरल के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाएगा, उसमें वही योग्यताएं होनी चाहिए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की हो, उसे संसद के किसी भी सदस्य का सदस्य होना चाहिए। स्टेटमेंट गलत है। संसद द्वारा महाभियोग लगाकर उसे हटाया जाता है, ये भी गलत है। तो एक और दो, दो जो है ना ये दोनों के दोनों सही है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। फिर क्या दिया है, हाल ही में भगवान बुद्ध के जीवन दर्शन पर आधारित देश के प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पार्क का निर्माण जो है मध्य प्रदेश के कौन से जिले में किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है रायसेन में। रायसेन में भी कहाँ पे? सांची में, ठीक है। चिकित्सक परामर्श देते हैं कि हमें भोजन वनस्पति घी की अपेक्षा तेल में बनाना चाहिए, है ना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये तेल में असंतृप्त वसाएं होती है। अगला सवाल दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश कर्क रेखा पर स्थित नहीं है, ठीक है। तो कौन सा नहीं है? तो आंसर हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। जैसे क्या है, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है ना, ये पास होती है मैक्सिको से। किससे? मैक्सिको से, ना कि यूएसए से। तो हमारे हो गए टोटल हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट। तो अब आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।